बुद्धदेव एक छोटे से गांव में रहते थे। उनका जन्म गरीब परिवार में हुआ था, लेकिन उनके दिल में बड़े सपने थे। वह न केवल अपने परिवार की मदद करना चाहते थे, बल्कि अपने गांव के सभी लोगों की मदद करने का सपना देखते थे। एक दिन उन्हें एक साधु मिला, जिसने उन्हें यह सिखाया कि नेकी करने का सच्चा आनंद होता है। बुद्धदेव ने इस संदेश को अपने दिल में समेट लिया। बुद्धदेव को लोगों की मदद करने का मौका मिला जब उनके गांव में एक आपदा आई। उन्होंने सोचा, यही मौका है मेरे सपने को साकार करने का। बुद्धदेव ने एक स्कूल खोला, जहां वह गरीब बच्चों को मुफ्त शिक्षा प्रदान करते थे। उन्होंने उन बच्चों को न केवल शिक्षा दी, बल्कि उन्हें नेकी, सहानुभूति और समर्थन भी सिखाया। बुद्धदेव की नेक कार्यों की खबर गांव के हर कोने तक पहुंच गई। लोग उनके साथ जुड़ने लगे और उनके सपने को साकार करने में मदद करने लगे। बुद्धदेव की नेकी और समर्पण ने उसे उनके सपनों की ऊंचाइयों तक पहुंचाया। उनका यह संदेश आज भी हमें यह याद दिलाता है कि हमें नेकी का संदेश फैलाना चाहिए और समर्थन में सक्रिय रूप से शामिल होना चाहिए। उनकी कहानी हमें यह सिखाती है कि हमारे छोटे कदम भी बड़े परिणाम ला सकते हैं और नेकी का सच्चा आनंद हमें अनुभव कराता है।